हाँ, तो आज आ, सबसे पहले तो गुड आफ्टरनून। आज हम लोगों की फर्स्ट डे की क्लास है, लेकिन मेरा ये हमेशा से जो भी सब्जेक्ट, वैसे तो मैं जीएस के ऑल सब्जेक्ट्स को पढ़ाता हूं, लेकिन आपके लिए जो मुझे बैच में दिया गया है that is history. इसमें से बहुत सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कभी ना कभी किन्हीं ना किन्हीं माध्यम से हमसे ही हिस्ट्री पढ़े होंगे या फिर बहुत सारे अन्य संस्थाओं या टीचर्स के माध्यम से पढ़े होंगे। लेकिन फिर वही बात कि सर आप क्या इतिहास में बदल दोगे? देखो इतिहास तो आप बदलोगे सिलेक्शन लेकर के, मैं तो इतिहास आपको बताऊंगा कि इतिहास चला कैसे, ठीक है। और आ, मैं उम्मीद करता हूं मैं सभी के लिए ऑडिबल हूं, विजिबल हूं, और शुरुआत कर देते हैं आज के सेशन का, ठीक है ना। आज के सेशन का लेक्चर पेड बैच वालों, मेरे स्टूडेंट, एक बात, ये बात आप जानिएगा कि ये मैंने लेक्चर ऐसा किया है चूंकि जीडी उडी का एग्जाम बहुत नजदीक है, 10 जनवरी उसका डेट वगैरह है और भी बहुत सारी बातें, तो हम लोग 20 लेक्चर कम से कम इस पे लेने की कोशिश करेंगे कि जो भी 2 4 5 नंबर हिस्ट्री से आपके पेपर में बने वो हम लोग कर लें। ये वो सारी चीजें दी हुई हैं कि इतिहास को कितने भाग में बांटा गया और फिर इतिहास का मतलब क्या है, ये सारी चीजें। वैसे यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन टाइप का देना चाहूंगा, उसके बाद पढ़ाऊंगा। देखो ये तो बहुत क्लियर है ना कि सर हमारा इतिहास एंशिएंट हिस्ट्री, मेडविल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री में बटा हुआ है। एंशिएंट, मेडविल, मॉडर्न, तीन में हमारा इतिहास बटा हुआ है, ये हमको वेल नोन है। और चूंकि इतिहास में लोगों को रुचि भी नहीं आती, इंटरेस्ट भी नहीं आती, इसलिए पहले आपका इंटरेस्ट जगे। हमारी मजबूरी होगी कि राजा रानी को लाके आपस में लड़ा दे ताकि तुम लोग का मन लगे, गुरु गजब मार, मारपीट हुआ आज तो एकदम, मतलब हाकी रॉड सब निकला। थोड़ा तुम लोग का मन लगना चाहिए उसमें, समझ रहे हो ना, थोड़ा लड़ाई झगड़ा होना चाहिए यहाँ पे। उसके बाद बड़े ही शांत भाव से गांधी जी और आदरणीय भगत सिंह जी को लेके आया जाएगा और फिर बाद में ये लोग जो समाप्त हो गए हैं सिंधु घाटी सभ्यता वाले, जमीन खोदा जाएगा ताकि ये सभ्यता भी बाहर निकले। मेरा उद्देश्य क्या है पढ़ाने का, जबकि सीक्वेंस ये है कि पहले एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ाइए, फिर मेडविल पढ़ाइए और फिर मॉडर्न पे आ जाइए। लेकिन उस पढ़ाने का क्या लाभ जो स्टूडेंट को समझ में ही ना आवे, जिसका उसके लिए कोई फायदा ही ना हो, मन ही नहीं लग रहा है, बस बेचारा पैसा दे दिया तो ऐसे करके बैठा हुआ है, ऊपर से आप नहीं सुन पा रहे हैं, आपको 10 गाली रिसीव भी करा रहा है। तो हम सोच रहे हैं कि वो गाली गलौज वाली स्थिति ना बने, ठीक है। ये हमारे मैनेजर फोन कर रहे हैं, उठा लेते हैं। सर मैं पेड में लाइव हूं, 4 बजे, कुछ जरूरी तो तुरंत बोल लीजिए। क्या बोलिए?
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, मैं समझ गया समझ गया, ठीक है ठीक है। भैया देखिए बात ऐसी थी कि ये थे हमारे मैनेजर सर और ये हमको पार्टी का ऑफर दे रहे थे कि सर आज रात दस बजे पार्टी उर्टी हो जाए। तो भैया इस इन सब चीज़ों में हम चूकते नहीं हैं, समझ रहे हो ना। हम इसी, हमको पता था कि ये पार्टी देंगे, इसीलिए हम पूछ लिए कुछ जरूरी हो तो अभी बता दीजिए, बाकी हम देख लेंगे। तो बोले हाँ वो आज दस बजे रात में पार्टी का कुछ व्यवस्था। हमके बस मतलब इंजीनियरिंग स्टूडेंट को कहीं पार्टी मिले और वो ना जाए तो धिक्कार है उसकी इंजीनियरिंग पे। खैर, तो मेडविल हिस्ट्री और मॉडर्न ये तीन सेक्शन है। हम लोग शुरुआत करेंगे मेडविल हिस्ट्री से। मेडविल हिस्ट्री में भी जान लो जरा, एक पॉइंट तुम लोग को बता देते हैं, नहीं तो बाद में कई लोग रोएंगे गाएंगे और तुम लोग देखना वो रोना गाना ऐसे होगा। मेडविल हिस्ट्री जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं उसका सीक्वेंस समझ लेना। हम आपके साथ मध्यकाल से जुड़ने जा रहे हैं। मध्यकाल जिसे आप मेडविल हिस्ट्री, मध्यकाल दो भाग में बटा हुआ है आपका। एक को हम लोग पढ़ते हैं बारह सौ छह से लेके पंद्रह सौ छब्बीस तक, ये होता है सल्तनत टाइम पीरियड। इसको इंग्लिश में भी वही कहोगे जो हिंदी में, सल्तनत काल। इस समय सर कौन लोग थे सल्तनत काल में? आपके गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश। फिर इन लोधियों को किसने मारा यहां पे? पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर के लगभग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक मुगल राज किए, ठीक है ना। इन पे कौन राज किए? मुगल राज किए, मुगल काल। तो हमने आपसे पहले ही कहा, हम पहले हम इसको पढ़ेंगे मुगल, थोड़ा बाबर अकबर में मन लगे, युद्ध वगैरह कराया जाए, उसके बाद ये पढ़ लिया जाएगा, ठीक है ना। तो पहले मुगल टाइम पीरियड और फिर ये इस पिक्चर को। अब इस मुगल में हम लोग किसको पढ़ते हैं सर? अरे सर बाबर, फिर आपके हुमायूं, फिर अकबर, फिर जहांगीर, फिर शाहजहां, फिर औरंगजेब, ये इनको पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये दो चीजें बहुत हद तक आपको क्लियर होनी चाहिए। आज हम लोग इतिहास की शुरुआत का डे फर्स्ट का लेक्चर लेंगे और डे फर्स्ट में सबसे पहला मुगलों का संस्थापक था बाबर, तो we have to read about the Babur, हमें बाबर के बारे में पढ़ना है। तो ये क्लियर हो गया कि बाबर हम लोगों को आज मुगल काल का शुरुआत करना है। चलिए, अगर पहले देखो कई स्टूडेंट क्या होते हैं वो आ, रोते हैं कि सर हिंदी में बोलो अंग्रेजी में बोलो। मैं ईमानदारी से कह रहा हूं, हिंदी अंग्रेजी पीडीएफ इनकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। और जितने लोग भी यहां मौजूद हो, आने वाले 45 मिनट ये बात अब भूल जाना कि तुम कुछ पढ़ने बैठे हो। अब आने वाले 45 मिनट तुमको कुछ सिखा के छोड़ूंगा।
और ये वचन देने को तैयार हूं मैं, ऑनलाइन ये यूट्यूब पे भी लाइव जा रहा है मेरा लेक्चर, मुझे पता है। मैं ये वचन देने को तैयार हूं कि आज जो बाबर के बारे में मैं आपको इंफॉर्मेशन दूंगा, आप अपने किसी भी राज्य के हो, पीसीएस का एग्जाम देना, आपको वो काम आएगा। जीडी का देना रेल, क्योंकि मैं कंप्लीट सिलेबस में ट्रस्ट करता हूं। ये नहीं कि बस जीडी की तैयारी करा दो, एफसीआई की करा दो, सीजीएल की करा दो, सीएचएसएल की करा दो। एक बार बाबर ऐसा पढ़ो ना कि फिर लोक सेवा आयोग, पब्लिक सर्विस कमीशन भी पूछे तो उसको भी लगे यार ये लड़का है लड़की कुछ पढ़ के आया है। या ऐसा नहीं कि बस दसवीं पास कर लिया, जीडी निकाल लिया, सीएचएसएल निकाल लिया, हो गया। जीवन इतना छोटा नहीं है, ब्रॉड लेवल पे है। तो आ, यहां पे आप देख सकते हो कि आ, इस वाले में ये बाबर के बारे में है, चूंकि मैं बाबर के बारे में पढ़ाने जा रहा हूं। बाबर शायरी बहुत कहता था और उसी की एक शायरी बड़ी फेमस है। जब ये 1504 में सारा साम्राज्य अपना हार गया था तो इसने बाबर नामा में एक बड़ी अच्छी लाइन लिखी थी, वो यहां पे मैंने लिखा कि क्या हुआ जो हम मैदान हार गए, अभी सब कुछ नहीं हारे। वो अदम में साहस, वो इच्छा शक्ति जो किसी के आगे सर झुकाने और सजदा करने को तैयार नहीं, जहीरुद्दीन बाबर। एक्चुअली इसका ओरिजिनल नाम ही था मोहम्मद जहीरुद्दीन, और इसी व्यक्ति के, इसको फेमस हम लोग बाबर के नाम से जानते हैं, इसी व्यक्ति के बारे में आज डिटेल करेंगे। और मेरा यह मानना है, जैसे ये इनका जन्म कब हुआ, इनके पापा मम्मी कौन थे, ये सब अंग्रेजी अंग्रेजी में लिखा हुआ है। एक बार इसको सुन लो ताकि एक बेसिक कॉन्सेप्ट बने, उसके बाद हम लोग मेन कॉन्सेप्ट पे आएंगे। देखो, बाबर जिसका बचपन का नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद था, the the full name of Babur या बचपन का नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। जन्मदिन इनका हुआ था वैलेंटाइन डे के दिन। अब हम ये नहीं कहेंगे कि वैलेंटाइन डे के दिन इनका जन्म क्यों हुआ, ऐसे इनके पापा मम्मी भी लव मैरिज किए थे। इनके पापा जो थे वो तुर्क थे और इनकी मम्मी जो थी वो मंगोल थी। रिजल्ट लव वो वैलेंटाइन डे के दिन मिला, ठीक है। देख रहे हो ना कितना अच्छा सौभाग्य था बाबर का कि वैलेंटाइन डे के दिन पैदा हुआ। हैप्पी क्या बोला होगा, happy marriage anniversary mummy papa आके बोल दिया होगा। तो तुर्क इनके पापा थे जिनका नाम था उमर शेख मिर्जा। कहाँ है मिर्जा साहब? ये उमर शेख मिर्जा, ठीक है ना। और इनकी मम्मी जो थी वो मंगोल वंश की थी। एक होता है ना, लोग तुम लोग गांव देहात में सुनते होगे कि वो जैसे ना जर्सी गाय ज्यादा दूध देती है, देसी गाय कम देती है, इस तरीके की बात। ये होता है दो लड़ाकू जातियों का मिलन और उससे जो उत्पन्न हुआ पुत्र हो वो तो विध्वंसक होगा ना। तो ये जो मंगोल थे, कुतलुग निगार मंगोलों के वंश की थी। ये दुनिया में इनसे बड़ा नालायक कोई हुआ नहीं। वो चंगेज खां जो मंगोलों का नेता था <coughs> बारहवीं शताब्दी में, मैं आपको बताऊं, वो कहता था कि सिर्फ हमको युद्ध नहीं जीतना है, वो ऐसे चंगेज खां कहता था कि जैसे मान लो हमने दिल्ली को जीत लिया तो दिल्ली में पूरी सेना एक बार दोबारा आक्रमण करे, तो लोग पूछते सर आप जीत तो लिए, अब दोबारा क्यों? कहता था ना, गली मोहल्ले घर में बाथरूम में कहीं से कोई औरत, कोई लड़की, कोई आदमी, कोई बुढ़ा, कोई लड़का, कोई जवान छुपा हो तो उसको बाहर निकालो, सर काट के यहीं लटका दो। ये बाब ये चंगेज खां कहता था। पॉइंट समझ रहे हो? मतलब वो कभी चाहता ही नहीं था कि कोई भी जिंदा बचे। उस खानदान का लड़का था बाबर, पॉइंट समझ रहे हो? उस खानदान का लड़का। और तुर्क उमर शेख मिर्जा, ये जो तुर्क हुआ करते थे, ये तो मतलब नाम से तुर्क थे। ये कहते थे कि हम तुर्क हैं, हमें पसंद सुर्ख है। सुर्ख मतलब समझते हो, सुर्ख लाल खून, इनको पसंद ही खून था ओवरऑल। तो उमर शेख मिर्जा और कुतलुग निगार का पुत्र हुआ मोहम्मद जहीरुद्दीन। वैलेंटाइन डे के दिन हुआ, पापा मम्मी के लव मैरिज का रिजल्ट यही थे। खैर ओवरऑल इनके पैदा होने के बाद अब हम लोग आते हैं मुद्दे पे, और अब ध्यान से सुनना। मैं क्यों कहता हूं तुम लोग से कि तुम लोग कहोगे सर पीडीएफ दीजिए, पीडीएफ। बेटा पीडीएफ की जरूरत नहीं पड़ेगी यदि 45 मिनट हमें ध्यान से सुन लोगे। वैसे तुम्हारे मन की शांति के लिए ये बता दूं कि देखो ये पीडीएफ सीडीएफ लगी हुई हैं, ये लगी हैं, लेकिन ये मन की शांति है, या ये ये मन की शांति है। अरे नहीं गुरुजी तो पीडीएफ देते हैं, लेकिन जो मैं पढ़ाऊंगा उसको ध्यान से सुनना। तो पीडीएफ ये मैंने ब्लैंक पेज लिया है कि यार मुझे ना इन सबसे नहीं। अब देख रहे हो इसकी पत्नी बाबर की महाम बेगम, दिलरा दिलदार बेगम, गुलरा गुल, गुलरुख बेगम, मौसमा सुल्तान बेगम, आयशा बेगम, कई बेगम रखा हुआ था। नहीं पूछेगा एग्जाम में ये ना, आप लोगों के लिए ना रोचक कहानियां, ये वो वाली बात है। तो इसलिए पीडीएफ के पीछे बहुत ज्यादा हाथ पांव मत मारा करो कि नदी में कूद लें, एक बार पीडीएफ है निकाल के देख लें। आओ अब मैं पीडीएफ की तरफ नहीं जाऊंगा, सीधे सीधे मुद्दे पे आऊंगा। देखो 1483, 1483 बाबर का बर्थ हुआ, जन्म हुआ, ठीक है सर। इसके जन्म के समय कुछ दिनों तक इसका जो पिता था वो कहां का शासक था? फरगना का। ये आप लोग 100 बार पढ़े होंगे। लेकिन फरगना में भी, फरगना एक बड़ा एरिया था, फरगना में एक छोटा सा गांव था, उस गांव का नाम था अजीगंद, अजीनंद। कुछ जगह गद लिखा हुआ मिलेगा, कुछ जगह नद, लेकिन जब आईएएस पीसीएस लेवल की बुक उठाओगे मिल जाएगा, नहीं तो फरगना सफिशियंट है। अजीनद नामक जगह पे इसका 14 फरवरी को जन्म हुआ। जन्म होने के बाद ये कुछ दिन तक तो ठीक है कि इसके पिता जो उमर शेख मिर्जा थे वो इसको पाले और माता जो कुतलुग निगार थी वो इसको पाली। कुछ दिनों बाद चौदह सौ चौरानवे, फोर्टीन नाइंटी फोर, इसके जो पिता थे उमर शेख मिर्जा, 494 में डेथ हो गई उनकी, उमर शेख मिर्जा की। उमर शेख मिर्जा की जब डेथ हुई तो फरगना का बादशाह, फरगना का बादशाह कौन बन गया? मोहम्मद जहीरुद्दीन। यही आगे का बाबर है, लेकिन अभी शुरू में हम लोग मोहम्मद जहीरुद्दीन कहेंगे इसको, ठीक है ना। तो इसको हम यहां पे लिख दे रहे हैं मोहम्मद जहीरुद्दीन। अब यही कॉन्सेप्ट आपसे एमसीक्यू के रूप में आ जाएगा कि बाबर के बचपन का नाम क्या था। At that time you have to show कि सर मोहम्मद जहीरुद्दीन, बाबर के बचपन का नाम आ, क्या था? तो मोहम्मद जहीरुद्दीन था। अब ये चौदह सौ चौरानवे में शासक बन के बैठा, लेकिन होता है ना भाई पटीदार बवाल करवाते हैं। उमर शेख मिर्जा का एक भाई हुआ करता था जिसका नाम हुआ करता था सैबानी खां। ये दूर के रिश्ते में सैबानी खां भाई लगता था, मतलब बाबर का चाचा हुआ ये। बाबर कहां पे शासन कर रहा था? फरगना के पास। और बाबर की उम्र उस समय क्या थी? लगभग बारह वर्ष। और एक थोड़ी सी दूर पे जगह था समरकंद, अफगानिस्तान साइड। एक क्वेश्चन जब तुम लोग कभी पढ़ोगे सीजीएल सीएचएसएल जीडी, तो उसमें यह पूछता है ना कि मुगल काल में जब बाबर ओबर राजा थे, बादशाह थे, तो ये लोग फल, आम, केला, सेब, अमरूद किस देश से भारत में मंगाते थे? तो समरकंद से ये लोग फल मंगाते थे। मैं यहां पे फल लिख दे रहा हूं ताकि तुम लोग को याद रहे ये बात, कभी ऑब्जेक्टिव में आ जाए तो। खैर, अब बाबर को क्या चाहिए था, बहुत डिटेल में समझना। बाबर सोचता था कि मैं किसी भी तरीके से समरकंद को जीत लूं, और इसका चाचा भी सोचता था मैं समरकंद को जीत लूं। बाबर ने हमला किया समरकंद पे और दो तीन महीने के एक लंबे जुझारूपन के बाद बाबर ने किसी तरह इसके ऊपर अपना कब्जा कर लिया। लेकिन कब्जा करके बाबर छह माह तक लगभग यहीं पे रह गए, समरकंद छोड़े ही नहीं। यह सूचना सैबानी खां को मिली। सोचा बारह तेरह साल का लड़का, फरगना का भी मालिक, यहां का भी मालिक, हमला करके इसका फरगना छीन लेते हैं। जिस समय बाबर छह महीने यहां था, सैबानी खां फरगना पे कब्जा कर लिया। फिर बाबर को यह सूचना मिली, बाबर समरकंद से फरगना आया। चाचा भतीजा में फरगना के मुद्दे को लेकर के एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ जो आपके पेपर में आता है, और उस युद्ध को हम लोग क्या कहते हैं? सर ए पुल का युद्ध। पेपर में पूछता है बैटल ऑफ सर ए पुल, ये इंग्लिश में भी यही होगा, ठीक है ना। Battle of Sar e Pul fought between whom, किसके बीच में लड़ा गया? तो एक साइड लिख दे रहा हूं बाबर और एक साइड लिख दे रहा हूं सैबानी खां। बाबर और सैबानी खां के बीच में ये युद्ध लड़ा गया। बाबर इसमें हार गए, सैबानी खां जीत गया। ये सर ए पुल का युद्ध 1502 एडी में लड़ा गया, 1502 ईस्वी में लड़ा गया।
ये पूछता है, ये एक छोटे से गांव का नाम था अफगानिस्तान में। और इस तरीके से 1502 में हार गए बाबर। और जब बाबर हारा तो अब बाबर तो रोड पे आ जाने वाला व्यक्ति, लेकिन जुझारू था, लड़ाकू वंशज इसके हुआ करते थे। इसने निर्णय लिया कि मैं जीतूंगा किसको, मैं जीतूंगा और वापस आऊंगा। कसम खाया और आगे निकला। समय भी ना बहादुरों का साथ देती है, हिम्मत वालों का साथ देती है। बाबर का भी समय ने साथ दिया। बाबर ने क्या किया जरा वो समझना। बाबर, ये देखो भारत का जम्मू कश्मीर वाला इलाका, यहां पे अगर आप देखोगे तो अफगानिस्तान पड़ता है, यहां पे अफगानिस्तान, यहीं पे एक छोटा सा जगह था काबुल। बाबर ने किसी तरह 1504 ईस्वी में काबुल पे कब्जा कर लिया। ही कैप्चर्ड काबुल। और काबुल में कब्जा करते ही he took the title of Padshah, इसने पादशाह की उपाधि ली, ठीक है ना। He took the title of Padshah, इसने पादशाह की उपाधि ली। कई लोग सोच रहे होंगे सर बादशाह ना, नहीं पादशाह, ठीक है ना। तो 1504 में इसने काबुल पे अधिकार किया। और सीमम तुम जो 1507 लिख रहे हो इसीलिए माइनस एक बटा तीन हो जाओगे, और ना होगा जीडी में ना सीजीएल में, फिर पैठ कहोगे बाक अड्डा वाले खराब पढ़ा रहे थे, और लिख लो 1507। हाँ, घर की खेती है ना, अपने मनवा है। जैसे एक बार एक इतिहास के टीचर थे, हमसे मिले थे, मेरे दोस्त हैं, वो एक्चुअली थे इंग्लिश के टीचर। अब वो चले गए, लड़कों को पता नहीं था ऑफलाइन में, ये जब मैं ऑफलाइन एक छोटी कोचिंग में कभी पढ़ाया करता था तब की बात है। मैं घर खाना खाने में लेट हो गया, वो मेरी क्लास में हिस्ट्री के घुस गए, लगे गवर्नर जनरल बताने। अब 1947 के बंटवारा के समय वो कुछ लॉर्ड माउंटबेटन की जगह कुछ और बोल गए, ये था गवर्नर जनरल। दो तीन लड़की लड़के तेज हाथ उठाए, नहीं सर आशुतोष सर बताए थे लॉर्ड माउंटबेटन था। अब वो ये नहीं कह रहे हैं कि हाँ मुझे याद नहीं आ रहा है, मुझे गलती हो रही है, मैं अंग्रेजी का टीचर हूं, तुम लोग जानते हो। वो ये कह रहे हैं हम और आशुतोष आपस में बात करके सुलझा लेंगे कि गवर्नर जनरल कौन था। अबे हम तुम कौन हो रहे हैं गवर्नर, मतलब हम लोग फिक्स करेंगे कि सैंतालीस में गवर्नर कौन था, माउंटबेटन था तो था, समझ रहे हो? ऐसा ऐसा भी होता है। खैर 1504 में पादशाह की उपाधि ले लिया। अब यहां से शुरू होता है भारत का भाग्य, यहां से शुरू होता है भारत का किस्मत पलटना। यह सब कुछ भारत के बाहर हो रहा था और भारत के अंदर क्या चल रहा था, भारत के अंदर कुछ यहां पे समस्याएं थी कि यहां पे इब्राहिम लोदी नाम का व्यक्ति शासक था यहां दिल्ली पे। इस इब्राहिम लोदी की अपने चाचा लोगों से, अंकल लोग से नहीं बनती थी। एक का नाम हुआ करता था आलम खां लोदी, ठीक है ना, आलम खां लोदी, ठीक है ना, और एक और कोई लोदी था इब्राहिम लोदी, ठीक है ना, आलम खां लोदी और इब्राहिम तो यही था यार, उसका कुछ नाम दौलत खां लोदी, एक का नाम हुआ करता था दौलत खां लोदी, ठीक है ना। ये दोनों जब इब्राहिम लोदी का बड़ा भाई सिकंदर लोदी राजा था, तभी ये दोनों सोच रहे थे सिकंदर लोदी के समय कि जब सिकंदर लोदी मरेगा तो हम लोग राजा बनेंगे। सिकंदर लोदी मरने के बाद बड़े चालाकी से अपने भाई इब्राहिम लोदी को दिल्ली का शासक बनाया और इब्राहिम लोदी 1517 में करीब करीब शासक बना। ये दोनों भाई थे आपस में, ये दोनों चक्कर में लगे रहे कि अरे यार हम कब राजा बनेंगे, कब राजा बनेंगे, इनको मौका कभी मिला नहीं। तो इन दोनों ने, समय अब आ चुका था 1526, इन दोनों ने निर्णय लिया कि हम यहां से बुलाएंगे बाबर को। बाबर को पैसे रुपए की जरूरत है, वो अक्सर भारत के बॉर्डर एरिया तक आक्रमण करके चला जाता है। उससे कहेंगे कि तुम आओ, इब्राहिम लोदी को मारो, तुम्हें जितने पैसे रुपए की जरूरत है हम देंगे और दिल्ली की सत्ता हमारे हाथ में आ जाएगी। बाबर, जिसने अपनी किताब बाबरनामा में स्वयं लिखा है कि मैंने भारत पे पानीपत के प्रथम युद्ध से पहले पांच बार आक्रमण किया था, पांच बार अटैक किया था, यह बाबर ने अपनी बाबरनामा में लिखा है। जबकि उसी समय के समकालीन भारतीय इतिहासकारों ने कहा कि नहीं, बाबर अटैक ओनली फोर टाइम। पता नहीं बाबरनामा का सही माना जाए कि भारतीय इतिहासकार का सही माना जाए, ओवरऑल ये पूछता नहीं है तो ये हम लोग के बहस का मुद्दा भी नहीं बनना चाहिए। बाबर को भी तो चांस चाहिए था दिल्ली के ऊपर आक्रमण का, पांच बार पहले ही अटेम्प्ट ले चुका था, लेकिन उसको एक चांस चाहिए था और बाबर को वो चांस कौन दे दिए? आलम खां लोदी, दौलत खां लोदी और तथाकथित इतिहासकारों के अनुसार राणा सांगा। हालांकि मैं इससे बहुत सहमत नहीं रहता हूं कि राणा सांगा ने आ, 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 मतलब कि बुलाया होगा, क्योंकि राणा सांगा तो वो व्यक्ति था, जैसे तुम किसी को मार सकते हो तो और मान लो कि अब तुम्हारी लड़ाई हमसे हो गई, तुम हमको पटक के मारे, हम हार गए, तो जब तुम हम दोबारा तुमसे आके ऐसे करके खड़े हो जाएंगे तो तुम फिर गिरा के मारना शुरू करोगे ना कि किसी को सौ रुपया दोगे, लो आशु सर को मारो, ऐसा तो नहीं करोगे, तुम फिर गिरा के हमको मारोगे, आओ साले क्या बोल रहे थे तुम। तो राणा सांगा और इब्राहिम लोदी में तो एक बार लड़ाई हो चुकी थी पंद्रह सौ सत्रह अठारह में बाजौर की लड़ाई, ये इनको पटक के मारा था, तो दोबारा किसी को पैसा देके क्यों बुलाएगा भारत? अब तुम्हारा तर्क यह हो सकता है कि सर वो लड़ाई 1517-18 में हुई थी ना बाजौर वाली, हो सकता है कि बाद में इब्राहिम लोदी बहुत मजबूत हो गया हो और तब राणा सांगा को मदद की जरूरत पड़ी हो। तो उसका अगला तर्क देखो, अगले इतिहासकार देते हैं, 1525 ईस्वी में इब्राहिम लोदी ने दिल्ली में आपके भाषण दिया था, मतलब आम जनता मस्जिद पे खड़ा होकर के, जो पहली मस्जिद बनवाई गई थी जमियत खाना मस्जिद, जिसे वो क्या कहते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, उस पे खड़ा होकर ये भाषण दिया है कि पूरे भारत सल्तनत में मुझे हराने वाला कोई नहीं, हराने वाला एक राजपूत शासक है, अगर उसको छोड़ दूं तो पूरे सल्तनत को मैं फैला सकता हूं, दिल्ली दिल्ली सल्तनत को मैं फैला। वो राजपूत शासक कौन था? यही तो था।
तो जब ये व्यक्ति खुद मान रहा है कि मैं इनको हरा सकता हूं, ये मेरे को हरा सकते हैं, तो फिर सोचो कि क्या जरूरत रही होगी राणा सांगा को बाबर को बुलाने की। समझ रहे हो? अच्छा, और एक और एक इतिहास की बात मजेदार सुनो। हम लोगों को यह पढ़ाया और बताया जाता है कि सर 1526 की लड़ाई में जो पानीपत का पहला युद्ध हुआ उसमें बंदूक, गोला, तोप और बारूद का प्रयोग हुआ। यह आप मानते हो ना? यही हम लोग को पढ़ाया जाता है ना कि 1526 में पहली बार गोला, बारूद, बंदूक का प्रयोग हुआ। अच्छा ठीक है, इस तर्क को भी काटा जा सकता है। और देखो कैसे, ठीक है, ये देखो, ये भारत का जम्मू कश्मीर का मैप लेते हैं। हम कभी भी मैप को ना ऐसे ऐसे नहीं बनाते हैं, हम मानते हैं पाकिस्तान का कुछ है ही नहीं, सब लपेट लो, अपना ही है। अब ऐसे बनाने का मतलब हुआ ये पाकिस्तान का हो गया ना, कुछ नहीं, सब अपना है, ऐसे खींच लो, ठीक है। तो ये भारत का मैप जम्मू कश्मीर का, यहां पे एक जगह पड़ती है बाजौर, उस समय तो पाकिस्तान था नहीं। 1519 ईस्वी के आसपास यहां पे बाबर ने बाजौर का युद्ध लड़ा था। और बाबर कहां से आया था? काबुल से, ठीक है, अफगानिस्तान से ये बाजौर का युद्ध लड़ा। एक बात बताओ तुम लोग, क्यों? और जबकि कहा जाता है कि 1526 में बाबर ने पहली बार तोप का प्रयोग किया, बंदूक का प्रयोग किया, ठीक है ना, यही हम लोग को पढ़ाया जाता है, यही हम लोग टिक करते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध। तो होता है कि आपके क्या कहते हैं, हाँ खतौली, यार वो खतौली अलग है, ये बाजौर का युद्ध अलग है, वो राणा सांगा वाले युद्ध की तुम बात कर रहे हो खतौली, ठीक है शिवम। अच्छा खैर 1519। अब एक बात बताओ, तुम्हारे पास लड़ने के लिए गन रखे हुए, तुम बंदूक रखे हुए हो और तुम्हारी हमसे लड़ाई हो गई, तुमको यह पता है कि मेरे पास सिर्फ डंडा है लड़ने के लिए, तो तुम बताओ मेरे से लड़ने के लिए डंडा लेकर के आओगे या बंदूक से हमको दूर से ही मार दोगे? आंसर करो। हमें लगता है कि तुम अपने बंदूक का प्रयोग करोगे, तुम अपने दुश्मन को दूर से ही मार के गिरा दोगे, क्यों डंडा लेके जाओगे? तो जब बाब काबुल में बाबर के पास तोप और बंदूक पहले से मौजूद थी, तो जब ये वाला लड़ाई हुआ होगा तो बाबर लेके आया नहीं होगा यहां पे। और अगर बाबर बंदूक और तोप लेके यहां 1519 में आया तो फिर इसको क्यों नहीं कहा जाता है कि बंदूक और तोप की पहली लड़ाई बाबर ने प्रथम प्रयोग यहां पे किया? यहां पे एक जनजाति रहती थी, उस जनजाति का नाम था यूसुफ जई, ठीक है ना। यूसुफ जई जनजाति की इंग्लिश होती है ट्राइब्स, ठीक है ना। यूसुफ जई जनजाति के खिलाफ बाबर ने यह युद्ध लड़ा था, लेकिन नहीं, अब उनकी उम्र 70-80 साल की हो गई है, वो बड़े बड़े यूनिवर्सिटी के इतिहासकार प्रोफेसर हैं, वो जो कह देंगे वो हमको किताब में लिख दिए वही हमको पढ़ना है। अगर उनसे पूछ दोगे कि सर ये तोप बंदूक, बाबर बड़ा ईमानदार टाइप का था क्या, कि वो सोचा होगा अरे बेचारों के पास ये जनजाति वाले हैं, इनसे चलो हाथापाई कर लेते हैं, रेसलिंग कर लेते हैं, उसमें भी देख लेंगे कि तुम्हारे 70 किलोग्राम वाले हमारे 70 किलोग्राम वाले से लड़ेंगे, आइए गोल्ड मेडल दे देते हैं। नियम से युद्ध हुआ होगा क्या यहां पे? लेकिन नहीं, वो तुमको डांट देंगे, क्या कहेंगे, हट 25-26 साल उम्र हो गई, 30 साल की, दो ठो किताब पढ़ लिए तो इतिहास के जानकार बन गए। और उनसे पलट के अगर पूछ दो, हाँ आप तो बड़ा बाबर के कंधे पे हाथ रख के उस दिन गए होंगे बाजौर का युद्ध देखने 1519 में, आज ना आपकी उम्र 80 साल है, 1519 में आप कै साल के थे? नहीं, अगर आपकी इतिहास को हम मान लें सिर्फ इसलिए कि आपके नाम के आगे आप भी किताब पढ़ के बोल रहे हो, हम भी किताब पढ़ के बोल रहे हैं, तो हम युवा गलत कैसे, आप 70 साल के इतिहासकार सही कैसे? तो सही रीजन बताओ ना, ये बंदूक रख के आया था। हाँ, इसका एक तर्क संगत बात ये जरूर हो सकती है कि सर ऐसा हुआ होगा, ये ना बड़े छोटे स्तर पे युद्ध लड़ा गया, ठीक है ना, ये बड़े छोटे स्तर पे युद्ध लड़ा गया, तो इतना इतिहास में इसका कोई वैल्यू नहीं है। पानीपत का युद्ध 1526 में बहुत बड़े स्तर पे लड़ा गया, तो इसका एक बड़ा व्यक्तिगत मतलब एक बड़ा रोल है, ठीक है ना। ओवरऑल ऐसे अगर हम इतिहास पढ़ाएंगे ना, एक साल ससुरा खत्म नहीं होगा, फिर तुम लोग कहोगे ना जीडी निकला ना सीजीएल, गुरुजी की कहानी सुनते रह गए, हटाओ ब्रेक लगाते हैं यहीं पे। तो यार इतिहास बड़ा रोचक है, पता नहीं कैसे हम हम तो खुद इंजीनियरिंग किए हैं, बीटेक एमटेक किए हैं, पता नहीं कैसे कोई कह देता है कि इतिहास में इंटरेस्ट नहीं जगता है। उससे कह दो कि लग रहा है कि तुम इस जन्म में ठीक से पढ़े नहीं इतिहास लल्ला। खैर, बाबर को अवसर मिलता है 1526 में दिल्ली में पानीपत के प्रथम युद्ध में लड़ने का। जहां चाह वहां राह, यहां से शुरू होता है भारत की किस्मत पलटना या फिर इब्राहिम लोदी से बाबर का युद्ध। आज मैं तुम लोगों को पानीपत 15 मिनट मुझे दो और मैं तुम लोग को समझाता हूं कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस लेवल पे लड़ा गया था, बाबर कितना चालाक था, समझ रहे हो ना। नीरज यादव लिख रहे हैं जय श्री राधे राधे, आधे नंबर भी नहीं दिलवाएंगी राधे राधे अगर मेहनत नहीं करोगे तो। जय श्री राधे राधे पढ़ लो फिर राधा जी खुश होंगी, ठीक है ना। आ, <laughs> मतलब क्या है यार, क्या ही तुम लोग कर लेते हो। चलो पंद्रह सौ छप्पन, हमने आपको अभी तक बताया कि चौदह सौ तिरासी में बाबर जन्मा, चौदह सौ चौरानवे के लगभग इनके पिता की मृत्यु हुई, 1502 में इसने सर ए पुल का युद्ध लड़ा, फिर हमने आपको बताया 1504 में इसने काबुल पे कब्जा किया, फिर हमने आपको बताया कि इसी 1504 में इसने अपना नाम पादशाह रखा, फिर हमने आपको बताया कि 1518-19 के आसपास इसने बाजौर का युद्ध लड़ा जो यूसुफ जई जनजाति के खिलाफ था, और अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 1526 ईस्वी में इसने पानीपत का प्रथम युद्ध कैसे लड़ा। क्लियर है सभी को यहां पे, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध। आज डिटेल पढ़ा देते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध, ताकि तुम लोग को भी समझ में तो आए कि इतिहास वास्तव में होता क्या है। तो डिटेल में चले ना कि बस फैक्ट बता के आगे बढ़े। कमेंट करो डिटेल या फैक्ट।
ठीक है, डिटेल या फैक्ट? हाँ डिटेल ना मैं मैं बता रहा हूं, एक आध लोग फैक्ट वाले भी हैं, सब लोग पांच पांच सौ रुपया और जमा करो तो डिटेल के लिए। सर छोड़ो ना, फैक्ट से काम चला लेते हैं, हटाइए। देखो बाबर ने ये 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 भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि बाबर ने पानीपत का ही डिटेल, मैं पंद्रह मिनट डिटेल पढ़ा देता हूं, सुनो। बाबर ने पानीपत का ही मैदान क्यों चुना युद्ध के लिए, जरा समझना। इधर पानीपत शहर था, देखो बाबर के युद्ध का, यहां पे पानीपत शहर के अलावा यहां पे पानीपत शहर था जो कि हरियाणा में पड़ता है, पानीपत शहर। और दूसरी तरफ यमुना नदी फ्लो हो रही थी, दूसरी तरफ यमुना नदी फ्लो हो रही थी, यमुना नदी। बाबर ने बड़े चालाकी से ये वाला स्थान तय किया कि ये हम युद्ध के लिए, पानीपत के प्रथम युद्ध के लिए रखेंगे जो दिल्ली से कुछ दूरी पे है। बाबर ने जब बाजौर का युद्ध जीता था तो बाबर ने कुछ किया नहीं किया, एक काम किया, बाजौर के आसपास के सारे बैलगाड़ी को खरीदा और बाबर ने लगभग यहां पे युद्ध से कुछ दिन पहले ही आकर के एक गड्ढा करवा दिया। क्या करवाया? एक बाबर ने करीब जिसको कहा जाता है कि पंद्रह बीस फुट का गड्ढा करवाया, ठीक है ना। और इस गड्ढे को पेड़ पौधों के नुकीले डंठल से बेस में लगवा दिया। गड्ढा करवा के पेड़ पौधों के नुकीले डंठल को यहां लगवाया, समझना, पेड़ पौधों के नुकीले डंठल को। उसके अलावा इनके ऊपर पेड़ पौधों के जो पत्ते होते हैं उन पत्तों से इसको ढकवा दिया। उन पत्तों से बाबर ने पानीपत के पहले युद्ध में इन पत्तों को ढकवा दिया। कहा जाता है कि बाबर के पास लगभग कुछ हजार ही सेना थी। बाबर ने अपनी सेना को चार टुकड़ी में बांटा। इसी जो सेना को सजा करके बांटने की कला होती है उसे ही तुलगुमा कहा गया। ऐसे तुलगुमा एग्जैक्टली जानते हो क्या होता है? तुम लोग पढ़ते तो हो कि तुगलनुमा युद्ध पद्धति का बाबर ने प्रयोग किया। तुगलनुमा तुर्की में तेज घुड़सवार सैनिकों की टुकड़ी को कहा जाता था और वो उस समय आक्रमण करते थे जब दुश्मन एकदम थका हुआ हो। तो बाबर एक टुकड़ी को हमेशा बचा के रखता था कि जब ये सब शाम को लड़ते लड़ते एकदम थक जाएं तो तुम तेजी से हमला करोगे। खैर वो सारी बातें देखते हैं, ठीक है ना। यहां पे बाबर ने अपनी सेना के राइट हैंड साइड को रखा। यहां पे बाबर की सेना की एक टुकड़ी थी जो राइट हैंड साइड, ठीक है ना। इस राइट हैंड साइड वाले को हम लोग क्या कहते थे? बरंगार, ठीक है ना। बाबर की लैंग्वेज में इसे बरंगार कहा जाता था, जिसका नेतृत्व इसने अपने लड़के हुमायूं को दिया। सेना की दूसरी टुकड़ी बनाई और यहां पे ठीक है ना, यहां पे रखा। इसको जो कहा जाता था, इसको झरगा कहा जाता था, ठीक है ना। इसको किस नाम से जाना जाता था? लेफ्ट हैंड साइड वाले को झरगा नाम से इस टुकड़ी को जाना जाता था। और ये जो झरगा थी, इसका नेतृत्व इसने मोहम्मद मिर्जा नाम के अपने बहुत ही सधे हुए सेनापति को दिया। तो एक साइड इसने बरंगार और एक साइड इसने झरगा रखा। उसके बाद जरा देखना, यहां पे इसने एक सेना की टुकड़ी लगाई। इस सेना की टुकड़ी का काम क्या हुआ करता था? दुश्मन की खबर लाना, क्योंकि ये यहां पे दूरबीन टाइप की चीज का प्रयोग करते थे। दुश्मन इस साइड खड़ा है और दुश्मन के लिए यहां पे मैं इब्राहिम लोदी कह लिख देता हूं। तो ये दुश्मन की खबर लाने के लिए ये इनका सेंट्रल गैप हुआ करता था, ये खबर लाने के लिए। और जो इसने लगभग 700 बैलगाड़ियां खरीदी थी, उन बैलगाड़ियों का प्रयोग इसने यहां पे खड़ा कर दिया था। उन 700 बैलगाड़ियों को यहां पे खड़ा किया था कि दुश्मन आवे तो उनको आने में पहले कठिनाई हो, पहले तो गड्ढा, फिर बैलगाड़ी, फिर खबर देने के लिए सेना खड़ी रहती थी, खबर देने के लिए सेना खड़ी रहती थी। उसके बाद इनको कहा जाता था, इसके पीछे एक और सेना खड़ी रहती थी, उसको हरवाल कहा जाता था, हरवाल। यहां पे बरंगार, यहां पे झरगा, यहां पे हरवाल, यहां पे एक सेना की टुकड़ी जो दूसरे दूर से खबर देती थी, और इनके पीछे एक सेंट्रल विंग हुआ करता था, सेंट्रल विंग या जिसे आप कहते हो सेना का मुख्य भाग, यहां पे खड़ा हुआ करता था बाबर। ये ये हुआ करता था सेंट्रल विंग। पानीपत की लड़ाई कुछ इस तरीके से बाबर ने लड़ी है। सेंट्रल विंग, हरवाल, खबरी सेना, जिसे आप किस नाम से जानते थे? खरवाल के नाम से। इसको आप कहते थे ख र वा ल। ये खरवाल था, ये हरवाल था, ये झरंगा था, ये बरंगार था। और बाबर इसके ठीक बगल में, मैंने कहा ना, बाबर एक हमेशा रिजर्व टुकड़ी रखता था, वो अपने बगल में खड़ा रखता था। ये बाबर की रिजर्व सेना थी। यही तुलगुमा थी जो तेज घुड़सवारों की एक टीम हुआ करती थी। ये कभी अपनी जगह से नहीं हिलती थी, अनटिल अनलेस कि बाबर आके खुद ना कहें कि तुम आक्रमण करो। इसका प्रयोग बाबर तब करता था जब सेना, ठीक है ना, इसका प्रयोग बाबर तब करता था जब सेना, विपक्षी सेना एकदम शाम को लड़ हार करके थक गई है, तो ये फ्रेश इंतजार करते रहते थे कि बाबर का आदेश आते ही ये पूरे दिन नहीं लड़ते थे, करीब पांच छह हजार घुड़सवार ये चुपचाप खड़े रहते थे और शाम को ये अटैक करते थे जब बाबर कहता था, रिजर्व सेना यहां रखता था। ये तो थी आपके आ, मतलब कि ये बाबर का, ठीक है ना। अब देखो यहां पे एक आपको और समस्या बता दें। देखो एक स्टूडेंट है सौरभ जायसवाल, वो कह रहे हैं सर ऐसे एग्जाम में आएगा क्या? बेटा मैंने कहा ना मैं एक ही चीज आपको डिटेल पढ़ाने जा रहा हूं, फिर जब मैं फैक्ट पढ़ाने पे आऊंगा ना तो निश्चिंत हो जाना, इतने फैक्ट बता दूंगा कि तुम खुश हो जाओगे, ठीक है ना। तो लेकिन जरा कभी सुनो तो कि इतिहास है क्या। अगर तुमको 100-200 रुपए पे करने पे पीसीएस लेवल तक की जानकारी मिल जाए और अगर वो तुम यूज कर लो तो क्या गुनाह है। और मैंने कहा तुम निश्चिंत रहो, मैं तुमको जीडी सीएचएसएल लेवल पे ही पढ़ाऊंगा। वो तो अभी मैं मूड में आ गया तो मैं इतना बता रहा हूं, नहीं सचमुच इतने के लिए ना जब दिल्ली आके कभी 1 लाख 1.5 लाख रुपए बड़ी कोचिंगों में पे करोगे ना, उसके बाद जब वो कहेंगे आपका आईएएस की कोचिंग में स्वागत है, उस दिन तुम आ, कहोगे हाँ हाँ अब तो ठीक है, अब तो हम 1 लाख रुपया दे के पढ़ रहे हैं, अब तो हमको पढ़ना पड़ेगा। तो जायसवाल जी हमको आपसे ये उम्मीद नहीं थी। खैर ओवरऑल नहीं तो अगर आप लोग कहें तो मैं डिटेल रोक देता हूं। 1526 पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर जीता, 4 फैक्ट और बताऊंगा, बात खत्म हो जाएगी, ठीक है ना। मेरी तो एनर्जी लग रही है। तो जो लोग यूट्यूब पे भी मुझे देख रहे हो, देखो ये होता है पेड में, और ऐसे भी स्टूडेंट पेड में आते हैं जिनको डिटेल नहीं चाहिए, उनको बस चाहिए कि 1526 युद्ध हुआ, बात खत्म, फिर अगली बार फिर फॉर्म आएगा, देखेंगे क्या करना है, हटाओ। खैर हाँ, अब हम लोग बात करते हैं लोधी साहब की। इब्राहिम लोधी की सेना कई लाख थी, लेकिन इसके हारने का एक कारण सबसे बड़ा ये ना, 20,000 ग्वालियर की सेना ले लिए, 5,000 उज्जैन की सेना ले लिए, 10,000 कहीं और की, 30,000 कहीं और की, 40,000 अपनी, ऐसे। आजकल आप साइंस एंड वो करंट अफेयर में सैन्य अभ्यास पढ़ते हो, जानते हो वो आर्मी एक्सरसाइज क्यों होती है? ताकि सेनाओं का आपस में कोऑर्डिनेशन हो युद्ध के लिए। ये तो भीड़ थी, कोई सेना तो थी ही नहीं। ये 20,000 इन 40,000 को नहीं जानते थे, ये 5,000 इन 10,000, मतलब इनका कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था। वहीं बाबर की सेना का पूरा कोऑर्डिनेशन था, उसको पता था कि अगर ये हमला करेगा तो मुझे रुके रहना है। इनको ये पता था मारो पीटो भागो, इनके पास बस इतना ही था। ये गांव के वो लोग हुआ करते थे, नहीं बस डंडा लेके चलाना है, भले सामने वाला गन लेके मार रहा है, कहेंगे मार लो जो होगा हम देख लेंगे, तो मार ही ना देगा तुमको। ये वो वाली सेना थी, थी तो लाखों की सेना। अच्छा, उसके बाद आपकी जानकारी के लिए बतावें, उसके बाद इब्राहिम लोदी ने अपनी सेना के आगे हाथी एलिफेंट लगाए थे। इब्राहिम लोदी ने अपनी सेना के आगे हाथी लगाए थे। अब दोनों सेना पानीपत के मैदान में तैनात थी, ठीक है ना।
अब दोनों सेना पानीपत के मैदान में तैनात हो गई। तीन दिन तक, दो से तीन दिन बाबर यहां पे इंतजार कर रहे हैं, इब्राहिम लोदी यहां पे इंतजार कर रहे हैं, और इनका साथ दे रहा था ग्वालियर का राजा विक्रमजीत, ठीक है ना, ये ग्वालियर के राजा थे विक्रमजीत सिंह, ये साथ दे रहे थे। तीन दिन बीत गया, कोई हमला ही नहीं। बाबर ने अपने झरंगा टुकड़ी मोहम्मद मिर्जा को कहा, भैया थोड़ा सा जाके एक दिन इनको झाड़ के आ जाओ। तो रात के समय झरंगा की टीम ने अचानक दबिश दी और जाकर के इनकी टीम पे टूट पड़े, और टूटने के बाद आके भाग के यहां पे खड़े हो गए। अगले दिन इब्राहिम लोदी सुबह सुबह गुस्से में, नहीं रुकूंगा, हमला करूंगा मैं। किसके ऊपर? विक्रमजीत बोला बाबर के ऊपर। विक्रमजीत बोला देखो ये उसके एक चाल हो सकती है। वो बोला अरे यार चाल वाल जाए भाड़ में, युद्ध करना है तो कर रहा है, तीन दिन से क्रीम पाउडर लगा के सुबह नहा के आके खड़े हो जा रहे हैं, साले को क्या है ये रोड तमाशा बना हुआ है, मारो इसको, लाख लोग हैं, पच्चीस हजार हैं, मार पीट के किनारे कर देंगे, क्या कर लेगा वो। अब मैटर फंस चुका था और विक्रमजीत करते क्या, बड़ा राजा तो इब्राहिम लोदी ही था, विक्रमजीत कर ही क्या सकते थे, ठीक है ना, विक्रमजीत कर ही क्या सकते थे। अब स्थिति अलग बन चुकी थी और अब एक अलग नया, इनकी सेना हाथियों को आगे बढ़ाई, हाथियों को आगे बढ़ाई, हाथी खूब तेजी से आई और ये तीस-तीस फुट के गड्ढे में गिरी। यहां पे हाथी गिरी, ये इतने बड़े गड्ढे किए गए थे कि इसमें हाथी गिरी और इंसान गिरे। हाथी और इंसान से ये गड्ढा पूरा भर गया, हाथी और इंसान से ये गड्ढा भर गया। भरने के बाद किसी तरीके से मौका मिला, किसी तरीके से मौका मिला कि इन गड्ढों को पार करके, इन गड्ढों को पार करके आगे बढ़ा जाए। इनकी सेना जब यहां पे आके खड़ी हुई तो यहां पे बैलगाड़ियों का काफिला मिला। बैलगाड़ियों को हटाने में इनकी इस सेना ने खूब तीर मारे, इनको जितना तीर मार सकते थे मारे। जब इनकी सेना, बैल लाखों की सेना थी, कितने देर रोक पाओगे। जब इनकी सेना इनको भी रौंद दी, बैलगाड़ियों को भी रौंद दी और पहुंची खरवाल के पास, तो खरवाल का काम था यहां से भागना। यह पहले से डिसाइड था कि तुमको भागते हुए दिखना है। खरवाल लोग भाग के आके यहां पे खड़े हो गए। खरवाल जो इनकी सेना की टीम थी यहां खड़ी हो गई। सामने कौन पड़ी? हरवाल। हरवाल एक ऐसी सेना की टुकड़ी थी जिसको कि ये एक्टिंग करना था कि बाप रे बाप दूसरी टुकड़ी भी हार गई, ये भाग करके आके यहां पे खड़े हो गए। इब्राहिम लोदी की सेना का उत्साह बढ़ चुका था कि हमने दो दो विंग को हरा दिया, जबकि ये एक्टिंग मात्र कर रहे थे। खरवाल भाग के इधर खड़े, हरवाल भाग के इधर। अब स्थिति ये बनती है, अब आपकी स्थिति ये बनती है कि ना यहां पे खरवाल ना यहां पे हरवाल, ठीक है ना, ना खरवाल ना हरवाल, तो यहां मिला कौन? यहां पे पड़ गई इब्राहिम लोदी की सेना।
इब्राहिम लोदी। अब बाबर का खेल शुरू, और यहां पे बाबर खुद खड़ा था। बाबर के टीम में दो मशहूर तोप चलाने वाले लोग थे, अली कुली मुस्तफा और सुल्तान। अली कुली मुस्तफा और सुल्तान यहां पे तोप लिए खड़े थे, ये सब ये सब तोप लेकर के खड़े थे। जैसे ही यहां पे सामने हाथी दिखी और यहां पे सेना दिखी, बाबर ने कहा आक्रमण। इधर से बंदूक चलना शुरू हुई, इधर से बंदूक चलना शुरू हुई और हाथी बीच में, सेना बीच में, और यहां से तोप चलना शुरू हुई। इसके पीछे ये तो इब्राहिम लोदी की ही सेना थी, यहां पे ये हाथियां उल्टा दिशा में भागना शुरू की, तोप की आवाज से, बंदूक की आवाज से उल्टा दिशा में भागी। और जब इब्राहिम लोदी की सेना उल्टा दिशा में भागी तो बाबर की वो सेना जो खरवाल और हरवाल यहां पे खड़ी थी, ये भाग के जाके यहां पे खड़े हो गए और ये जाकर के यहां पे खड़े हो गए, इनको घेर लिए। मतलब यहां पे हरवाल, यहां पे खरवाल, यहां पे बरंगार, यहां पे झरगा, बीच में इब्राहिम लोदी की सेना और बाबर की सेना। फिर भी ये लाखों में थे, काफी देर लड़े और जब शाम हो गया, जब इनकी सेना लगभग थक गई, तब बाबर ने कहा रिजर्व विंग, अब रिजर्व विंग इनके ऊपर हमला करे। और बाबर ने अपनी थकी हुई सेना को कहा पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ। बाबर की अब जो दूसरी सेनाएं थी अब वो पीछे हट चुकी थी। अब खरवाल बरंगार सबको हटा दिया गया कि अब तुम लोग सब लोग हट जाओ, अब सिर्फ इब्राहिम लोदी की सेना को रहने दो, ठीक है ना, अब सिर्फ इब्राहिम लोदी की सेना को रहने दो और मेरी जो फ्रेश रिजर्व टुकड़ी है अब वो इससे लड़ेगी। ये थके हुए थे दिन भर का युद्ध करके, उम्मीद हारे हुए थे, जिंदगी में पहली बार तोप देख रहे थे, हाथियां इनको ही कुचल रही थी और फ्रेश सेना इनके ऊपर आक्रमण कर दी। ये था तुलगुमा, तुर्की युद्ध स्टाइल को कहा जाता था तुलगुमा। और लंका लगा दी इब्राहिम लोदी की यहां पे। इब्राहिम लोदी यहां से मैदान से भागने लगे। कहा जाता है कि इब्राहिम लोदी की सेना का पानीपत से आगरा तक पीछा किया गया, आगरा तक पीछा किया गया और आगरा और दिल्ली के बीच में यमुना नदी के किनारे इब्राहिम लोदी को बाबर पकड़ लिया। और बाबर ने इनको पकड़ने के बाद अब इब्राहिम लोदी और बाबर का आमना सामना हुआ। अब इब्राहिम लोदी और बाबर का आमना सामना हुआ। घुटने के बल बैठे थे इब्राहिम लोदी युद्ध मैदान में 1526 के। बाबर से कुछ मंत्रियों ने कहा सर दया कर दीजिए। बाबर का दया क्या होता है? Everything is fair in love and war. ये बाबर नहीं बोला था, ये आजकल बोला गया। बाबर ने कहा दया, दया क्या होती है यार, सिंपैथी क्या होती है, कुछ चीज नहीं होती है, दुश्मन सामने है मार गिराओ। ये इब्राहिम लोदी जिनका सर उनके धड़ पे था, कुछ ही देर में काट करके बाबर ने जमीन पे गिरा दिया कि ये लो, ये है इब्राहिम लोदी। और कहा जाता है कि इब्राहिम लोदी जैसे कितने ही लोगों का सर काट के बाबर ने जमीन से 35 फुट ऊपर, 35 फुट ऊपर सर का, कटे हुए सरों का एक पहाड़ खड़ा कर दिया और उसके ऊपर खुद तलवार लेकर के चढ़ा और इब्राहिम लोदी के सर को तलवार की नोक पे रख करके पूरे हिंदुस्तान को संबोधित किया कि लड़ के देख लेना हमसे। ये तुर्की लोगों का युद्ध जीतने के बाद एक तरीके का उद्घोषणा होता था कि ये लड़के देखो, ये डर बैठाना था भारत के मन में कि लड़ोगे हमसे, सर काट के जमीन पे न रख दिए ना तो नाम भूल जाना हमारा तुम। ऐसे बाबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध जीता और पानीपत का प्रथम युद्ध जीतने के बाद जैसे ही ये कहां बैठा, दिल्ली की गद्दी पे, जैसे ही ये दिल्ली की गद्दी पे बैठा, जो 1504 वाली इसकी पादशाह वाली उपाधि थी, that become बादशाह। ये कौन सी उपाधि बन गई? बादशाह नाम से बदल गई, ठीक है ना। तो ये हो गई थी इब्राहिम लोदी का। देखो एक लोग आ गए सौरभ जायसवाल। अब देख रहे हो इनके मन में ये पहले भी एक बार डिस्टर्ब हुए थे, अब पूछ रहे हैं सर वो इब्राहिम लोदी हिंदू थे का? हाँ हमारे मौसा थे ना, हिंदू थे मुसलमान थे, लड़े लड़े मरे मरे। देख रहे हो सर वो हिंदू थे का? का है वोट देना है का इब्राहिम लोदी को? अजीब अजीब लोग हैं, कहां से आते हो यार तुम लोग? इतिहास पढ़ो, उसको धर्म से जाति से सबसे लिंक कर देंगे। दंगा होगा तो पहले ही घर में छुपे, तरीका देख लो इसे। तो नहीं हिंदू नहीं थे, वो अफगानी थे, समझे, मत दुखी हो ना, हमरे मौसा थे। तो 1504 बादशाह और दिल्ली बादशाह, ठीक है। तो ये बादशाह की बादशाह में बदल गई। इसी पानीपत के 1506, अब देखो, अब आ जाओ जरा एमसीक्यू पे कि सर कॉन्सेप्ट तो हो गया, एमसीक्यू बताइए। अब आ जाओ एमसीक्यू पे, ठीक है ना। एमसीक्यू क्या क्या पूछेगा? एमसीक्यू पूछेगा पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? क्या आप आंसर नहीं दे दोगे कि सर पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था वो हुआ था आ, आपके 1526 में। सर पानीपत के प्रथम युद्ध ने बाबर ने तुगल नुमा या तुगलुमा, कई अलग अलग तरीके से, और जो बाबर ने तोपों को सजाया था ना, नहीं सेंट्रल विंग का तोप सजाया था, उस विधि को कहा जाता है उस्मानी विधि, ठीक है ना। उस्मानी विधि का भी बाबर ने इसमें प्रयोग किया था। और तुगलनुमा युद्ध पद्धति का भी सैनिकों को सजा के लड़ना, तुगलनुमा, तोपों और बंदूकों का कैसे युद्ध में उपयोग हो, that is उस्मानी विधि। इसी युद्ध में Babur took the title of Badshah, Babur ने बादशाह की उपाधि ली। लेकिन बाबर को एक बात बहुत क्लियर थी कि ये युद्ध मैं तब तक नहीं भारत पे काबिज रहूंगा। और इसी युद्ध में बाबर ने पहली बार तोप का प्रयोग किया, गोला बारूद का प्रयोग किया, गोला बारूद का प्रयोग किया, और पहली बार इसी युद्ध में बाबर ने बंदूक का प्रयोग किया। नंबर पाने के लिए सही है, लेकिन इस बात से हम सहमत नहीं हैं। हालांकि आपको नंबर पाना है तो मैं भी सलाह तो यही दूंगा कि लगा देना यार पानीपत का प्रथम युद्ध, लेकिन जब कभी बात आत्मा की आ जाए, डिग्निटी की आ जाए, तो भीड़ जाना कि कैसे किया था, चला तुम बता दो, तो समझ रहे हो ना, भीड़ जाना कि लाओ दिखाओ कहां पे लिखा है। वो दिखा देते, कहते हाँ तुम्हारे अब्बा बैठ के लिखे थे इसको ना, बाबर के बगल में बैठे थे, वही बताया था कि लिख लो। वो कह रहा है बेचारा हम पांच बार हमला किए और तुम अड़े हो, नहीं नहीं चार बार, जैसे उसकी सेना में थे कि पांचवी बार हम नहीं जाएंगे, संडे था, छुट्टी है, हाफ डे, पेमेंट थोड़ी दोगे। खैर 1526 ये सारी चीजें।
अब आओ यार, पढ़ाने में इतना मेहनत क्यों है यार, फ्री में पैसा नहीं मिल सकता कहीं से? मतलब पसीना आ गया हमको एक शर्ट पहन करके, सलमान खान भी नहीं बन सकते, कुपोषित टाइप के व्यक्ति हैं, समझ रहे हो। खैर, यहां पे दिल्ली पे अब बैठ चुका था बाबर। दिल्ली पे कौन बैठ चुका था? बाबर। लेकिन बाबर को एक बार बहुत क्लियर थी कि यहां पे जो राजस्थान में एक शासक बैठा हुआ है जिसका नाम है राणा सांगा। 15-20 मिनट क्लास ज्यादा चलेगी इसलिए थोड़ा सा परेशान मत होइएगा, 20 मिनट और धैर्य रखिए। ये राणा सांगा के रहते मैं बाबर कभी दिल्ली पे शासन कर ही नहीं सकता, इसको तो हराना पड़ेगा। इसलिए बाबर ने 1527 ईस्वी में अगले ही वर्ष, 1527 ईस्वी में अगले ही वर्ष युद्ध की घोषणा की, ठीक है ना, युद्ध की घोषणा की, खानवा का युद्ध, खानवा, खानवा, खानवा जानते हो, बैटल ऑफ खानवा, ये ना उत्तर प्रदेश और राजस्थान, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के बॉर्डर पे एक छोटा सा गांव है खानवा, उस मैदान में, ठीक है ना, उस मैदान में इसने युद्ध की घोषणा कर दी। लेकिन बाबर को पता था कि बाबर की सेना को बड़ा डर लगता था राणा सांगा की सेना से, कैसे मोटिवेट करे, तो किसी को मोटिवेट करना है तो एक नाम पे कर सकते हो, या तो उसको डर उसके मन में बैठा दो, या तो उसके धर्म के खिलाफ उसे भड़का दो। अरे हिंदू धर्म खतरे में है, तलवार उठा लो, ना ना मुसलमान धर्म खतरे में आ जाए काट के रख दो। दो बातें उसको समझा दो कि तुम्हारा धर्म खतरे में है, उसके बाद देखो अगले दिन रोड पे दंगा ना हो जाए तो नाम बदल देना तुम। अरे आज भी लोग इसको फॉलो करते हैं। बाबर चालाक व्यक्ति जानता था ये आम आदमी, इन सब की क्या औकात है, इनको समझाना मेरा काम है। अपने सैनिकों को बुलाया और बोला बताओ अल्लाह ताला का परचम लहराना है कि नहीं? बोले हाँ सर। बोले अल्लाह ताला का परचम यदि हिंदुस्तान में लहराना है तो हमें जिहाद करना होगा। सैनिक बोले ई का होता है गुरु? कहा हट, जिहाद नहीं पता तुमको, धर्म के नाम पे युद्ध, जबकि जिहाद एक अलग शब्द है, पवित्र कुरान शरीफ में इसका एक अलग मतलब है, लेकिन बाबर को तो अपने हिसाब से समझाना था, उसको तो शायद मैनिपुलेट करना था चीजों को, उसने मैनिपुलेट कर दिया कि हमें करना है जिहाद। खानवा के युद्ध में ही बाबर ने प्रथम बार, पहली बार जिहाद की घोषणा की। कई बार क्वेश्चन पूछता है कि बाबर ने किस युद्ध में जिहाद की घोषणा की, तो first time Babur announce about the jihad in the battle of Khanwa. अब देखो तो जिहाद की घोषणा हो गई खानवा के युद्ध में, अनाउंसमेंट ऑफ जिहाद। उसके बाद बाबर को लगा, ठीक है ना, उसके बाद बाबर को लगा कि यार हमारी सेना दारू बहुत पीती है, अब रात में दो पैक बना के पी ली और सुबह हम युद्ध के मैदान में तो सेना ऐसे तलवार निकालेगी, फिर कहेगी लड़खड़ा रहा है ये, तो ये वाली स्थिति आ जाएगी ना, या तो बोलेगी सर हैंग हो रहा है, दो पैक और दीजिए।
हैंग होगा ना पीने के बाद, कई लोग इसमें गवाह होंगे हैंग वालों, ठीक है। खैर, तो हैंग हो रहा है तो बाबर का हैंग ओवर भी तो बचाना है इनका, ठीक है ना। तो हैंग ओवर बचाने के लिए, क्योंकि बाबर की सेना शराब खूब पीती थी, बाबर बोला आज के बाद कोई भी हमारे यहां शराब नहीं पिएगा। तो खानवा के युद्ध में ही बाबर ने कभी शराब न पीने की कसम खाई। यह भी पूछता है कि किस युद्ध में बाबर ने सेना सहित कभी शराब न पीने की कसम खाई, ठीक है ना, कसम खाई। ये एक पॉइंट और हो गया, यही सब एमसीक्यू में पूछेगा। तीसरी प्रॉब्लम, ठीक है ना, तीसरी बात, अरे सर, सर आपकी क्लास है क्या यार, हम युद्ध में फंसे हुए हैं, हम कैसे मतलब कि आपको ये कह दें कि आप हमारी जगह आ जाएं। ये देख रहे हो, डिस्टर्ब कर दिया, आक्रमणकारी, विदेशी आक्रमणकारी आ गए, मैं तलवार निकाल लूंगा अभी बता रहा हूं।
कौन है सर? बाबर। सर मैं मैं राणा सांगा हूँ, आप हैं बाबर। <laughs> हाँ मैं राणा सांगा हूँ।
अच्छा तुम राणा सांगा हो ना, दस मिनट में इनका सर काट के मैं यहीं गिराने वाला हूं। मैं वहीं पे पहुंच ही रहा हूं। अभी हम दारू छोड़े हैं, अब हम शराब जिहाद की भी घोषणा कर दिए हैं, दूर हटो, दूर हटो हमारे पास से, ठीक है।
हाँ वही आ रहे हैं। हम ही देंगे गाजी की उपाधि आप, गाजी की उपाधि हम ही देंगे आपको। <laughs>
खैर, आपकी पेड क्लास है क्या यहाँ से? यार कुछ एक बार आकाश से संपर्क करिए ना कि आशुतोष सर की पंद्रह बीस मिनट ज्यादा खींच रही है, ठीक है। राणा सांगा रुको, हम कैंटीन में मिलते हैं तुमसे। अभी बाबर इनको कैंटीन में देख लेगा पांच मिनट में। खैर कंसंट्रेट करो, कंसंट्रेट। तो कभी शराब न पीने की कसम खाई, जिहाद की इसने घोषणा की। तीसरी बात, ये जो खानवा गांव था, ये जो खानवा गांव था, ये ऐसी जगह था जहां गर्मी बहुत पड़ती थी। और बाबर जहां का था, बाबर आप लोग को पता है काबुल का था। काबुल में, काबुल में क्या हुआ करता था, रेतीली मिट्टी थी। रेतीली मिट्टी के ऊपर एक बड़ा अच्छा फल होता है तरबूज, खरबूज, वाटरमेलन। बाबर ने अपनी सेना के लिए तरबूज खरबूज लाया, जिसे आप कलिंदा भी कहते हो, ठीक है ना। और अपनी सेना को कहा कि ये फल तुम लोग डेली अपने खाने में खाओ, तो जब गर्मी के दिन में युद्ध भी होगा तो तुम्हें लू नहीं लगेगा। लू समझते हो ना, गर्म हवा, लू नहीं लगेगा। और लू नहीं तो पता चला कि एक दिन युद्ध लड़े, युद्ध चला गया तीन दिन, तो शाम को बाबर पूछा, ए कल तो अस्सी हजार हमारे सेना में थे, आज पैंसठ हजार कहाँ दिख रहे हैं? सर पंद्रह हजार बाथरूम में लू लग गया, दस्त हो रही है। समझ? तो बाबर को वो भी तो बचाना था कि नहीं भैया लू सू नहीं लगेगा, कलिंदा वाटरमेलन, ताकि डिहाइड्रेशन से बचा जाए, ठीक है ना। फिर अब युद्ध शुरू हुआ। युद्ध में राणा सांगा और 1527 बाबर के बीच में यह युद्ध शुरू हो गया। इन तीन चार चीजों को करने के बाद अब देखो क्या स्थिति बनती है। अब स्थिति बनती है एक साइड राणा सांगा, एक साइड राणा सांगा वर्सेस बाबर, और यहां पे शुरू हो गया 1527 ईस्वी में खानवा, बैटल ऑफ खानवा का युद्ध, ठीक है ना, खानवा युद्ध शुरू हो गया। ऐसा कहा जाता है कि शुरू के दो दिनों में राणा सांगा ने इस बेहतरीन युद्ध को जीता, लेकिन उसके बाद बाबर तीसरे दिन युद्ध कैसे जीता, वही जो इसकी सेंट्रल विंग वाली सेना थी। बाबर समझ गया कि राणा सांगा को हराना आसान नहीं है, और राणा सांगा की तरफ से सबसे ज्यादा जो बवाल सेना थी वो इसके दामाद की थी। इसका जो दामाद था, राणा सांगा ने अपनी लड़की का जिससे शादी किया था, उस व्यक्ति का नाम था सिलहदी, ठीक है ना। ये सिलहदी जो है मध्य प्रदेश में एक जगह बनता है भोपाल के पास, रायसेन, रायसेन का राजा था, इनका दामाद था। अब तुम लोग भी जिसके दामाद होगे, तुम्हारे ससुर पे कोई हमला करेगा तो कम से कम हीरोगिरी दिखाने में उसको दो थप्पड़ तुरंत। तो बाबर इनके ससुर को मारने वाले थे, दामाद आके खड़ा है, ये क्यों कर रहे हो, मतलब समझ रहे हो, उठा पटक कर देना था स्थिति। दस मिनट तो और लगेगा, कई आक्रमणकारी आ गए कि क्लास को रोक दिया जाए। अब ऐसी स्थिति में क्योंकि आप ही लोग की पेड क्लास है, मैं पांच सात मिनट में राणा सांगा को मार के काम खत्म करता हूं, कल इससे आगे बढ़ लिया जाएगा, ठीक है ना। बस पांच सात मिनट भाई, देखो दूसरे की भी क्लास है, मैं इसी से आगे बढ़ा दूंगा, ठीक है। अब दामाद साहब जो थे सिलहदी, ये भी इससे मिल गए, दोनों लड़े। बाबर ने अपनी सेंट्रल विंग को कहा तीसरे दिन के युद्ध में कि मैं तुम लोगों को चांदी के सिक्के बांटूंगा यदि राणा सांगा के आंख में तीर मार दोगे तो। ये करीब पांच हजार हुआ करते थे। ये सब पागल हो गए कि अरे यार चांदी का सिक्का मिलेगा, आंख में तीर मारना है, काम है क्या करना है। अगले दिन तीसरे दिन का जब युद्ध शुरू हुआ तो राणा सांगा को समझ में नहीं आया कि साले सब हमको घेर के खाली मेरे ऊपर तीर क्यों चला रहे हैं। पांच हजार अगर तीर एक साथ आवे तो कोई तीर तो होगी जो जाके घुसेगी, समझ रहे हो ना। एक तीर इनके आंख में लग गई, भाई साहब आंख लेके मैदान से बाहर। सिलहदी, अरे ससुर जी कहां, ससुर के भाग कहां कहां, आंख में तीर लगी, तुम ससुर बतिया रहे हो, ससुर जी कहां। सिलहदी घिर गए, सिलहदी घिर गए बाबर के सामने, और उस समय सिलहदी के साथ करीब चार हजार सेना थी। बाबर कहा सरेंडर करो नहीं सर काट देंगे, जा चुके हैं ससुर जी तुम्हारे। सिलहदी का अब कर, मरता क्या ना करता। बाबर ने कहा कि मैंने जिहाद की घोषणा की है, तुम्हें और तुम्हारी सेना को जिंदा छोड़ सकता हूं यदि तुम मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लो। सिलहदी का हाथ में तलवार नहीं, चार हजार सैनिक हैं, सबका सर कट जाएगा, समझदारी इसी में है कि मुसलमान धर्म स्वीकार कर लो। Silahdi accept the Muslim religion, और ये सिलहदी से बन गया सलाउद्दीन, ये सिलहदी से बन गया सलाउद्दीन। वहीं अपना धर्म परिवर्तन किया। धर्म परिवर्तन करने के बाद यह व्यक्ति कहां गया, रायसेन। रायसेन जब गया तो राणा सांगा की जो लड़की थी उसने कहा कि सुनो, मेरे बाप ने राजपूत सिलहदी से शादी की थी, किसी मुस्लिम सलाउद्दीन से नहीं की थी। I am not comfortable with you, hate you, hate you, hate you. ऐसा नहीं कही थी वो, ये बोली थी कि मतलब ठीक ठाक नहीं यार व्यवस्था तुम्हारा, हटो यहां से किनारे। अब उसके बाद ये सिलहदी सलाउद्दीन हो गए। ये जो लड़की थी अपने हजारों सहेलियों के साथ जौहर कर ली, आग में अपने आप को ढकेल दी।
जौहर कर दी। और अगले दिन इनको बड़ा तकलीफ हुआ, यार पत्नी मरी, गर्लफ्रेंड मरी, साली सब मर गई, बड़ा व्यवस्था गड़बड़ हो गया, हम क्या करें चार हजार लोग। अगले दिन इन्होंने सलाउद्दीन से फिर से धर्म परिवर्तन करके अपने ओरिजिनल धर्म में सिलह दी और इन चार हजार लोगों के साथ रायसेन के किले में इन्होंने आत्मदाह कर लिया, आग में कूद गए ये लोग। इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं घटी हैं, दो दिन के अंदर आठ दस हजार लोग आग में कूदे हैं। लेकिन क्या ये आपको इतिहास में पता है? खैर, फिर बाबर राणा सांगा, बाबर ये युद्ध जीत गया और जैसे ही बाबर ने ये युद्ध जीता उसका कब्जा कहां पे हो गया? राजस्थान के साथ दिल्ली पे। और ये युद्ध जीतने के बाद Babur took the title of Ghazi, और उसको राजस्थान से इतना धन प्राप्त हुआ कि वो धन उठा के उसने काबुल भेजा और काबुल की हर जनता को उसने क्या किया? सिल्वर क्वाइन, चांदी के सिक्के दिए, चांदी के सिक्के दिए। और चांदी के सिक्के देने के बाद बाबर ने उन सिक्कों को नाम दिया शाहरुखी। कई बार आपके पेपर में क्वेश्चन आता है किस मुगल बादशाह ने शाहरुखी सिक्का चलाया था। और तब बाबर को ये लोग, काबुल के लोग बोले, अरे आप तो बड़े दयावान हो, आप तो बड़े सिंपैथेटिक हो। यही वजह है कि वो जो फल है जिसको आप वाटरमेलन कहते हो उसको कलिंदा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि बाबर को काबुल के लोगों ने एक उपाधि दी कलंदर। कलंदर मतलब होता है दयावान, और इसी दयावान व्यक्ति ने भारत में लाया watermelon. That's why Kalandar, this fruit is known as the Kalinda. अब समझ में आया कि इसको कलिंदा क्यों कहा जाता है? क्योंकि बाबर को कलंदर कहा जाता है। इसी युद्ध में बाबर को गाजी कहा गया, समझ रहे हो? उसके अलावा फिर 1528 और 29 में उसने चंदेरी, अब यहां पे मैं थोड़े से फैक्ट्स बस आपको बता देता हूं, थोड़े से आपको फैक्ट्स बता देता हूं कि इसके बाद बाबर ने 1529 ईस्वी में आपके 28, 1528 में इसने चंदेरी का युद्ध लड़ा मध्य प्रदेश में ही मेदनी राय के खिलाफ, और वो युद्ध ये बाबर जीता। 1529 में इसने घग्गर का युद्ध लड़ा, घग्गर का युद्ध अफगानों के खिलाफ, और वो युद्ध भी जीता। 1530 ईस्वी में बाबर की डेथ होती है। बाबर की जब डेथ होती है लगातार युद्धों में रहने की वजह से, तो फिर बाबर को कहां दफनाया जाता है? सबसे पहले दफनाया जाता है आराम बाग में। आराम बाग एक बगीचे का नाम था जो कि कहां पे था? आगरा में था, आगरा में। और इस आगरा में दफनाने के बाद बाबर की इच्छा थी कि उसे उसके देश की दो गज जमीन नसीब हो, तो 1530 में ही उसको उसके कब्र से निकाल करके उसके लड़के हुमायूं ने काबुल में दफना दिया, ठीक है ना, काबुल में दफना दिया। बाबर को पढ़ने लिखने का बड़ा शौक था, वो दीवान नाम से प्रेम पत्र लिखा करता था, लव लेटर लिखा करता था। बाबर ने लिखने की एक नई कला, जैसे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, अरबी, फारसी, मुंबई यान शैली को जन्म दिया, ठीक है ना, मुंबई यान शैली का जन्मदाता माना जाता है बाबर, ठीक है ना। मुंबईयान शैली का जन्मदाता माना जाता है। इसको चार लड़के और एक लड़की थी। हुमायूं हुमायूं के बारे में मैं कल से बताऊंगा, ठीक है ना। ये ओवरऑल बाबर था। ईमानदारी से बताइएगा आपको पढ़ के कैसा लगा, और अगर दोस्त कुछ नया पता चला कुछ म... ये तो लास्ट के मैं थोड़ा सा तेज इसलिए बता दिया दो मिनट कि एक बाबर तो समराइज हो जाए। और अगर दोस्त इसीलिए जब मैं यूट्यूब पे कहता हूं ना Y one eight two code का प्रयोग करके बैच परचेस कर लो, तो लोगों को लगता होगा कि आशुतोष सर बेचने की बात कर रहे हैं। दोस्त मेरी जिम्मेदारी हो तुम लोग, ठीक है ना, मेरी जिम्मेदारी हो वाई वन एट टू। अगर दोस्त लगता है कि ये शख्स सिलेक्शन करवाएगा तो वाई वन एट टू कोड का प्रयोग करके आज भी इस बैच को ज्वाइन कर लो, जो आपके लिए जीडी का सिलेक्शन बैच आया है। जीडी का जो बैच आया है, जो एल शेप में आपको दिख रहा होगा मेरे चा, चारों तरफ वाई वन। अगर लगता हो कि ये टीचर मेहनत कर रहा है, ये सब कुछ सिखा के छोड़ेगा। और आप जीडी वालों के लिए ये सूचना दे दूं कि मैं बहुत जल्द आपके लिए एक अपना करंट अफेयर का बैच और इसी तरीके का एक शॉर्ट कैप्सूल बैच लाऊंगा, जिसमें सिर्फ फैक्ट फैक्ट और सारी बातें होंगी। तो थैंक यू सो मच, मुझे आपसे आपको पढ़ाकर अच्छा लगा। और शाम सात बजे आप मेरे साथ यूट्यूब पे जुड़ सकते हैं। वो थोड़ा सा लास्ट में इसलिए क्योंकि अगले सर क्लास के लिए खड़े हैं। कूपन कोड है दोस्त वाई वन एट टू। यदि आप जीवन में कभी भी लगे कि यार किसी ने पानीपत को अच्छा समझाया, किसी ने अच्छा पढ़ाया, तो यार इस बैच को ज्वाइन कर लेना मेरे जितने यूट्यूब वाले दोस्त हैं, ठीक है ना। Thank you so much, tata bye bye. उम्मीद करते हैं कि आज आप लोग खानवे के युद्ध में जो बाबर एक आग दो कसम खाया था, वो दूसरी वाली कसम आप लोग फॉलो नहीं करेंगे, मतलब जीवन में कभी कुछ नहीं पिएंगे खाएंगे। थैंक यू सो मच और टाटा बाय बाय। मिलते हैं शाम सात बजे, तब तक आपकी अगली क्लास होने जा रही है। और मेरे खास यूट्यूब के दोस्तों, ये मेरा हिस्ट्री पढ़ाने का लेबल है, ये आप देख लीजिए। और मैं सिर्फ बाबर नहीं, कल हुमायूं भी इसी लेवल पे चलेंगे, जहांगीर भी, गांधी जी भी आएंगे, भगत सिंह भी आएंगे, क्योंकि मैं ट्रस्ट करता हूं कि एक बार मैं जिसको हिस्ट्री पढ़ा दूं वो एक बार दिल से तो थैंक यू बोले, क्योंकि वो इंसान बेईमान होता है जो अपने काम से बेईमानी कर जाए। जब एक घंटे के लिए सामने खड़े हैं तो जी तोड़ मेहनत करो ना कि रात में सुकून के साथ भगवान की आंख में आंख डाल के कह सको, हाँ मैंने अपने हिस्से का मेहनत किया, क्या गलती किया मैंने। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए। भगवान भी सामने आए ना तो उनसे आंख मिला सको, ये तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अपना जो काम करो हंड्रेड परसेंट करो, सिलेक्शन तुम्हारा होगा यार, लेकिन दिल पे हाथ रख के सोचा करो कि कितने ईमानदार हो आप अपने कर्म क्षेत्र के अनुसार, वो एक अलग बात होगी, ठीक है ना। थैंक यू सो मच. और फिर से एक बार लास्ट आपसे रिक्वेस्ट है, आज भी मौका है, ये मेरा कूपन कोड है वाई वन एट टू। मैं बहुत ज्यादा जोर देके ये बातें नहीं कह पाता हूं, बस एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इस कूपन कोड का प्रयोग करके SSC GD के बैच में जो दोस्त मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं ज्वाइन कर लो, बाकी जिम्मेदारी मेरी। और हाँ, इसी दिसंबर महीने में मैं अपना पर्सनल बैच जीडी के लिए लॉन्च करूंगा।
और वादा रहा कि उस पर्सनल बैच को मैं उस लेवल, और जो लोग मुझे पेड में देख रहे हैं दोस्तों, हो सकता है सौ डेढ़ सौ रुपए तुम्हारे खर्च हो, लेकिन स्टैटिक और करंट अफेयर मेरी जिम्मेदारी होगी और ये कूपन कोड आपकी जिम्मेदारी होगी। Thank you so much, bye bye.